देखे भारत जोड़ो यात्रा अपने आप में ही इस युग की आफ्टर महात्मा गांधी जी ऐसा प्रयास राहूल गांधी जी ने किया ये हमारे लिए गर्विक की बात और ये हम लोगों के लिए एक बहुत बड़ा जीवन का अचीवमेंट रहेगा अगर हम इतनी इस यात्रा में हम जुड़ते हैं क्योंकि पुराना इतिहास जो कॉंग्रेस का रहा है उसमें कई पद्यात्रा हुई है लेकिन राहूल गांधी जी के नित्रत्वों में जो पद्यात्रा हो रही है वो उस जमाने में जो पद्यात्रा हुई थी उससे कही ना कही उस यात्रा की कंटिन्यूशन में नई यूग को आगे लेके जाने की यात्रा रही उसमें हम लोगों को सहभागिता मिल रही है ये हमी गर्व है आज युवा हम भी यूथ हैं और हम भी बहुत समय से युवाओं के साथ जुड़ते हुए आ रहे हैं जो इंपक्ट भारत जुड़ो यात्रा का यूथ पर पड़ रहा है वो किसी भी नेता जो देश में जो भी नेता अपने आपको नेता बोल रहे हैं उनसे उतनी जंता नहीं जुड़ पाएगी उतना यूथ नहीं जुड़ पाएगा जो भारत जोड़ो यात्रा की वज़े से राहूल गानणी जी तक जुड़ रहा है हाँ भारत कही न कहीं बिखर चुका है कुछ ऐसे नेता आए हैं जिनका नाम ना लेते हुए मैं कहना चाहूंगी कि हिंदू, मुस्लिम, सिक एसाईयों के मन में आपस में भेदबाव कर दिया कितना सुन्दर भारत है हमारा विभिन भाषाएं, विभिन देश, विभिन वेश-भूशा धारन करते हैं और हमारे कितने सारे तहवार हैं सब एक आपस में एक दूसरे से मिलते हैं लेकिन ये किसी नेगेटिव राजनेतक की वज़े से नकारतमत सोच की वज़े से अमारा भारत बिखर गया था तो आज राहूल गांदी जी ने इसका बीड़ा उठाया है कि वो उस तूचे हुए बिखरे हुए भारत को फिर से जोड़ेंगे और उनकी मन में क्या समवेदनाय पल रहे हैं उसको जानने के लिए राहूल गांदी जी सड़क पे चल रहे हैं पध्यात्रा कर रहे हैं कर रहे हैं